हम जो हैं वो हमें हमारी सोच ने बनाया है, इसीलिए इस बात का ध्यान रखें कि आप क्या सोचते हैं। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं इस वर्ष 2022 के आखिरी तीन माह अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर, इन तीन महीनों के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि वाले लोगों के लिए इन तीन महीनों में किन किन जगहों से आपको सफलताओं के योग बनेंगे, कहां कहां किस किस क्षेत्र में आपको उपलब्धियां मिलने वाली हैं और कहां कहां आपको निराशा हो सकती है, या इन तीन महीनों में वो ग्रहों की कौन सी युति है, वो ग्रहों की कौन सी स्थिति है जो आपके लिए सबसे अच्छी होगी। जानेंगे इन तीन महीनों के बारे में हम आपके जीवन से जुड़े हर एक बात, और साथ में इनमें से कौन सा महीना सबसे अधिक शानदार आपके लिए रहेगा ये भी हम जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखें, लाइक नहीं किया है तो अभी कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें अगर आपने अभी तक नहीं किया है, क्योंकि यहाँ आपको समय समय पर सभी जानकारियां प्राप्त होती रहती हैं। तो हम बात कर रहे हैं अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर 2022 तुला राशि फल के बारे में। महीने का जैसे जैसे, वर्ष का जैसे जैसे अंत आता जाता है तो मन में ये कई सारी चीजें होती हैं कि ये वर्ष हमें आखिर देकर क्या गया, या ये वर्ष जाते जाते हमें क्या कुछ खास देकर जाने वाला है, क्या खुशियां होने वाली हैं। बहुत से लोग होंगे जिनके जीवन में अब तक कुछ नहीं हुआ होगा, उनको इस वर्ष से आस होगी कि क्या होगा। तो ये वीडियो उन्हीं के लिए है जो कि बेहद खास होने वाले हैं ये तीन महीने। तो पहले हम बात करेंगे अक्टूबर महीने की। अक्टूबर का महीना आपके लिए एक काफी महत्वपूर्ण महीना भी साबित होने वाला है, क्योंकि इस महीने में जो ग्रह गोचर है वो आप ही की लगन में सबसे ज्यादा होगा। यानी आपकी लगन जो है, आपका जो प्रथम भाव है वो सबसे अधिक प्रभावित होगा इस महीने में। वो क्यों होगा? क्योंकि इस महीने की सत्रह तारीख को, अक्टूबर की सत्रह तारीख को सूर्य आपके लगन में प्रवेश कर जाएंगे, जहां बुध पहले से होंगे। तो बुध का भी यहाँ होने से बुधादित्य राजयोग बन जाएगा। लेकिन साथ में केतु पहले से ही विराजमान है यहाँ तुला राशि में आपके लगन में। तीन ग्रह एक साथ हो गए, उसके बाद शुक्र भी यहीं आ जाएंगे, चार ग्रह एक साथ हो गए, फिर चंद्र की भी युति इस उसमें होगी। तो इस तरह से आपके लगन में चार पांच ग्रहों का गोचर होगा तो सबसे अधिक जो प्रभावित होगा वो आपका व्यक्तित्व होगा। और हमारा जो व्यक्तित्व है वो हमारी पहचान होती है।
तो इस दौरान क्या होगा? सकारात्मक रहेगा ये महीना, पॉजिटिव रहेगा, बहुत उत्तम रहेगा। एक और बड़ा परिवर्तन इस महीने में है शनि का। शनि अभी वक्र स्थिति में बैठे हैं, लेकिन शनि मार्गी हो जाएंगे। इस समय कर्म भाव यानी दसम भाव के स्वामी चंद्रमा राहु के साथ 10 अक्टूबर के आसपास सप्तम भाव से गोचर करेंगे और जो शनि है चौथा भाव में है, सुख भाव में, वो मार्गी हो जाएंगे, जो कर्म भाव पर दृष्टि डालेंगे। तो एक बहुत उत्तम एक स्थिति बनेगी आपके लिए जो सकारात्मक फल देने वाली होगी। नौकरी करते हैं आप तो प्रसन्न हो जाइए, ये महीना आपके लिए बहुत उत्तम है। कर्म भाव पर दृष्टि डालना आपके कर्म को प्रभावित करेगा, आपके कामकाजी जीवन को प्रभावित करेगा, वहां से आपको अच्छे सफलता वाले फल पल मिलेंगे। पदोन्नति के योग बनेंगे। नई नौकरी की तलाश है तो नई नौकरी की तलाश पूरी हो जाएगी इसी महीने में, अक्टूबर के महीने में। ये आप लिख के ले लीजिए, ये तलाश पूरी होगी। बेरोजगार लोगों के लिए ये महीना वाकई में लाजवाब होगा। और जब जैसे ही सूर्य और बुध जो है वो बुधादित्य योग का निर्माण करेंगे तो विदेश से जुड़े हुए कार्यों से लाभ मिलेगा। विदेशी कंपनी में काम कर रहे हैं तो वहां से अच्छा लाभ मिलेगा। व्यवसायियों के लिए बड़े अच्छी डील हो सकती है, करियर में बड़ी उन्नति होगी। सूर्य, शुक्र, बुध प्रथम भाव में और साथ केतु तो वहां पहले से ही विराजमान है, तो क्या होगा, कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ेगा। ये आपके आत्मविश्वास में इतनी वृद्धि करेंगे कि आप अपने जीवन के बड़े बड़े जो निर्णय हैं उनको बड़ी आसानी से ले पाएंगे और अपनी करियर में भी नई ऊंचाइयों को प्राप्त कर पाएंगे। मध्य माह के बाद का समय तो लाजवाब आपके लिए रहेगा, बहुत ही उत्तम, बहुत ही ज्यादा। तो इस महीने को आप अपने लिए एक वरदान महीना समझिए कि ये महीना आपके लिए एक वरदान होने वाला है। भाग्य का सपोर्ट भी जहां मिलेगा आपको, और ये जो है हर लिहाज से आपके लिए बेहतर सिद्ध होगा। प्रेम जीवन के लिहाज से भी ये महीना बहुत अच्छा रहने वाला है और दाम्पत्य जीवन के लिहाज से भी ये महीना बहुत अच्छा रहने वाला है। बस शुरुआती दिनों में थोड़ी सावधानी रखनी है, बाकी मध्य माह के बाद जो दाम्पत्य जीवन है वो लाजवाब रहेगा। अब हम आ जाते हैं नवंबर के महीने में। नवंबर का महीना 17 नवंबर तक जो सूर्य हैं वो आपकी लगन में ही विराजमान रहेंगे तुला राशि के में। उसके बाद वो आपके द्वितीय भाव में आ जाएंगे और यहाँ द्वितीय भाव में जो गोचर होगा, धन भाव में जो सूर्य का आना होगा वृश्चिक राशि में, मंगल की राशि में, ये धन को बढ़ाएगा आपके। इस महीने में एक गुरु और मार्गी होंगे। गुरु जो वक्र स्थिति में बैठे हैं वो भी मार्गी हो जाएंगे। शिक्षा के क्षेत्र में तब आपको अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। शिक्षा के क्षेत्र में अच्छी रिजल्ट, स्टूडेंट्स को बड़े अच्छे लाभ के योग बन रहे हैं। यानी आप अगर किसी कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठते हैं तो वहां अपनी स्थितियों को अच्छा होता हुआ देखेंगे। बस जो मैंने पहले कहा, अगर आप जो आप सोचते हैं वैसा आप खुद को बनाते हैं।
तो बस पॉजिटिव रहना है, हर चीज को लेकर मेहनत करना है, उससे आपके जीवन पर सबसे अधिक इफेक्ट पड़ता है। एक बात जरूर कहना चाहूंगी, बहुत सारे लोग बोलते हैं आप पॉजिटिव बहुत बोलते हो। अगर मैं आज ही आपको कुछ नेगेटिव चीज बताऊं तो आप उस चीज के बारे में इतना सोचेंगे कि ये चीज हमारे जीवन में नेगेटिव होने वाली है, तो नहीं भी होने वाली हो तो भी आप उसको नेगेटिव कर देंगे। तो हमारी सोच बहुत डिपेंड करती है कि हम क्या करते हैं। अगर आपका कोई कार्य नहीं बन रहा है और आपके अंदर एक सकारात्मक भाव है कि नहीं आप इस कार्य को कर सकते हैं और ये काम आपका आज नहीं तो कल बनेगा, तो वो कल आपका काम बनेगा ही बनेगा। तो इसीलिए हमेशा पॉजिटिव रहिए। अब ये जो महीना है ये बस स्वास्थ्य का थोड़ा सा ध्यान रखना है आपको, जो नवंबर का महीना है। बाकी स्थितियां आपकी अच्छी रहेंगी। दिसंबर के महीने पे आ जाते हैं। दिसंबर के महीने में सूर्य का गोचर हो जाएगा आपके धनु राशि में, आपके तीसरे भाव में सूर्य आ जाएंगे। बुध के साथ युति इस महीने में भी होगी, बुधादित्य योग इस महीने में भी बनेगा दिसंबर के महीने में। और शुक्र भी यहाँ आपके तीसरे इसमें तीसरे भाव में विराजमान होंगे। तो ये महीना वैसे तो अच्छा महीना है, बस थोड़ी छोटी मोटी आपको काम का प्रेशर ज्यादा रह सकता है और काम के प्रेशर की वजह से थोड़ी मानसिक टेंशन हो सकती है, तो वहां आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। अपने विवाह के संबंध, विवाह संबंधी बातें इस महीने में आपके लिए हो सकती हैं और हो सकता है आने वाले दिनों में आपकी विवाह भी हो जाए, जो विवाह योग्य हैं जातक, उनके लिए हम बात कर रहे हैं। इस दौरान आपके कार्य क्षेत्र में अच्छे योग बन रहे हैं कि आपकी जो पदोन्नति है वो हो सकती है, लेकिन साथ ही साथ आपकी जो जिम्मेदारियां वो बढ़ेंगी और जिम्मेदारियां जब बढ़ती हैं तो काम भी बढ़ता है, तो इसकी वजह से आप अपने घर परिवार को कम समय दे पाएंगे, जो आपके दाम्पत्य जीवन में थोड़ी सी विवादित स्थितियों को पैदा कर सकता है। तो उसके लिए थोड़ी सावधानी आपको जरूर रखनी होगी। ऐसे में आप दोनों को मैनेज करके चलें, घर परिवार को भी समय दें और काम पर भी ध्यान रखें। काम करते करते बीच में आप सोशल मीडिया आजकल बहुत अच्छा है, तो थोड़ा बहुत दो कॉल अगर आप ऑफिस में बैठे घर कर लेंगे तो आपके हर एक टेंशन को दूर कर देगा। तो इस चीज का ध्यान आपको जरूर रखना है। बाकी जो पारिवारिक जीवन है वो आपका ठीक ठाक रहेगा, शांति और प्रेम रहेगा आपके दाम इसमें पारिवारिक जीवन में। विवाहित लोगों के लिए अच्छा समय है। विवाह की अगर हम बात करें, प्रेम विवाह की अगर हम बात करें तो अक्टूबर और नवंबर ये दो महीने बहुत उत्तम हैं प्रेम विवाह के लिए। प्रेम विवाह जो करना चाहते हैं इन दो महीनों में अपने घर परिवार वाले लोगों से बात कर सकते हैं, आपकी बात मानी जा सकती है। दिसंबर के महीने में आप कोई ऐसा कार्य ना करें, प्रेम विवाह के बारे में ना सोचें, घर परिवार में आप ना बताएं, उसके बारे में आपको ध्यान रखना होगा। लेकिन ये दो महीने बहुत उत्तम रहने वाले हैं।
तो बाकी तो आप जितना अधिक, मैं कहती हूँ हमेशा पॉजिटिव रहेंगे, जितना अपने कामों को लेकर ग्रह असर डालते हैं, लेकिन आपका भाग्य, आपका कर्म भी बहुत मायने रखता है। जैसा आप कर्म करते हैं और उसमें सोच आपकी बहुत मायने रखती है कि आप चीजों को बदल सकते हैं, आप उपाय भी कर सकते हैं, आप चीजों को बदल भी सकते हैं। तो इसलिए हमेशा पॉजिटिव रहिए और पॉजिटिव रहकर काम कीजिए। साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।